बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, welcome to homemaker. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो जनाब आज के व्लॉग का स्टार्ट करते हैं इस तरीके से। जी हाँ जनाब, सबसे पहले तो मैं देना चाहती हूँ thanks a lot to Pakistani mom in Italy, जिन्होंने मुझे शाउट आउट दिया, thanks a lot. और उसके बाद शुरुआत करते हैं आज के व्लॉग की। आज के व्लॉग का टॉपिक ये है कि मैं आप लोग को बताऊंगी कि किस तरीके से मैं मैनेज करती हूँ घर के सारे काम, क्लीनिंग एंड ऑल विद रोज़ा। जी तो आप लोग के साथ मैं करने वाली ये शेयर, तो चलिए मेरे साथ टन टना।
तो जनाब शुरुआत करते हैं यहाँ से। जी शुरुआत करें हम लिविंग रूम से। सबसे पहले होता ही है कि मैं सबसे पहले उठ जाती हूँ, सबसे पहले उठ जाती हूँ और उसके मतलब मेरा ये मुझे पता है कि मेरे बच्चे कब उठेंगे, हस्बैंड कब उठेंगे, तो मैं उस हिसाब से थोड़ा सा पहले उठ जाती हूँ। और उस पहले उठ के ना जल्दी जल्दी से लिविंग रूम जो है ना पूरा फ्लॉलेस कर देती हूँ। लाइक डस्टिंग कर ली, झाड़ लिया, झाड़ू लगा ली, हर चीज़ क्लीन कर दी, क्योंकि मुझे पता है कि फैमिली ने आके सबसे पहले लिविंग रूम में बैठना है। रात में मेरे फैमिली में मेरे हस्बैंड और मैंने बच्चों को हम सब मिलके जो है रात में सारी चीज़ें उठा लेते हैं। मैं किचन टैकल करती हूँ जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया था, और जो है बाकी ये लोग जो है मिलके अपना अपना सारा सामान उठा के सारी चीज़ें समेट के उसके बाद ही सोने जाते हैं। तो सुबह में बेसिकली काम जो होता है वो डस्टिंग और झाड़ू का ही होता है, वो मैं जल्दी जल्दी कर लेती हूँ। सबसे पहले लिविंग रूम को टैकल करती हूँ कि जाके ताकि फैमिली आके जब बैठे तो उनको साफ़ सुथरा स्पेस मिल जाए और मुझे भी ज़्यादा परेशानी ना हो। उसके बाद मैं जो आपको ये स्प्रे दिखा रही थी, ये है ऑल पर्पस क्लीनर है स्टॉनिश का, ये बहुत अच्छा है। जब हम खाली गीले कपड़े से डस्टिंग करते हैं ना, बिलीव मी वापस डस्ट पार्टिकल्स आ जाते हैं, बहुत जल्दी मट्टी और डस्ट आ जाती है। और जब हम मैं ये स्प्रे यूज़ करती हूँ और देखिए माइक्रो फाइबर क्लॉथ मैंने लिया हुआ है, माइक्रो फाइबर से मैं करती हूँ तो इतनी जल्दी मट्टी नहीं आती, यानी कि फिर ये नेक्स्ट डे ही मुझे क्लीन करना पड़ता है। अगर आप खाली पानी से क्लीन करेंगे ना तो देखिएगा आप कि वो मट्टी जो है ना, सुबह आप डस्टिंग करेंगे ना, शाम में फिर वही मट्टी होगी, वही सारी चीज़ें होंगी, आपको फिर से क्लीनिंग करनी पड़ेगी। और शाम में आप करेंगे आपको फिर से करनी पड़ेगी और आपको बार बार यही सुनना पड़ेगा कि तुमने सफाई नहीं की है, मट्टी आ गई है। <laughs> तो इसका टिप यही है कि आप इस तरह के क्लींजर्स जो है ना, या तो आप होममेड बना लें या फिर मार्केट से ले आएँ और इस तरीके से उनको रख लें। सेकंड चीज़ जो है वो मैं ये करती हूँ कि अपने बच्चों को रात में टॉयज़ सारे चीज़ें, एक एक चीज़ उनको कहती हूँ कि सारी चीज़ें तुम लोग उठाओ और जगहों पे पहुँचाओ। अब अगर कोई कपड़ा कबर्ड से बाहर है या कोई बेडशीट बाहर है या कोई भी चीज़ इधर उधर है, मैं इन लोगों को ये बता देती हूँ कि इन चीज़ों की जगहें ये हैं, तुम लोगों ने इनको वहाँ पहुँचाना है। बाकी कपड़े फ़ोल्ड करके रखना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि बच्चों के लॉन्ड्री में ला के रख देती हूँ, उनको कहती हूँ कि आप लोगों ने फ़ोल्ड करना है और आप, आप लोगों ने, ओ सॉरी, फ़ोल्ड नहीं करना, आप लोगों ने इसको अपने ड्रॉर्स में रख देना है। एक ड्रॉर एक बच्चे की, एक ड्रॉर एक बच्चे की। वो शर्ट्स एक में, पैंट्स एक में रख देते हैं। जब मुझे टाइम मिलता है बैठ के प्रॉपर्ली फोल्ड कर देती हूँ। लेकिन एक बेसिक क्लीनिंग बच्चे कर लेते हैं। जब और बड़े होंगे तो मैं उनको फोल्ड करना भी सिखाऊंगी।
उसके बाद जनाब इसी तरीके से बिस्तर लगाना, बिस्तर उठाना, बिस्तर साफ़ करना, ये सब वही करते हैं, उन्हीं से करवाती हूँ। सिर्फ़ कमाल ये है कि बच्चों से हमें काम किस तरीके से लेना है। जी हाँ, और ये देखें कि मेरा पंखा भी बाहर आ चुका है पेडेस्टल फ़ैन क्योंकि गर्मी बहुत शदीद है, कभी एसी चलता है, कभी पेडेस्टल फ़ैन चलता है, जब लाइट नहीं होती तो फिर तो कुछ भी नहीं चलता है। बस जी, फिर तो जनरेटर चलता है और दिल चलता है, मत पूछें। ख़ैर, और हमारे यहाँ तो ये रूटीन हुई हुई है कि सुबह सहरी के बाद जैसे ही हम सोने लेटते हैं ना तो सात साढ़े सात बजे तो लाइट चली जाती है और उसके बाद फिर उठना पड़ता है और छत पे जाना पड़ता है जनरेटर चलाने के लिए। तो बस जी बड़े हैं दुख ज़माने में, क्या क्या दुख सुनाऊँ मैं आपको, आप छोड़ें, आप इग्नोर करें, आप इस चीज़ पे कॉन्सनट्रेट करें कि आपको कैस तर, किस तरीके से मैनेज करना है, अपना घर साफ़ सुथरा रखना है। उसके बाद जी मैं लगाती हूँ जल्दी झाड़ू लिविंग रूम की और उसको लगा देती हूँ पोछा, ताकि एकदम से फैमिली उठ के आए तो उनको साफ़ सुथरा स्पेस मिले बैठने के लिए। ठीक है, कैसा आइडिया? उसके बाद आ जाते हैं हम किचन पे। अब किचन को साफ़ कैसे रखा जाए? किचन को साफ़ रखने का तरीका ये होता है कि जब आपका मील फिनिश हो गया, खाना वाना खा के फारिग हो गए, तो फिर मैं बच्चों से कहती हूँ कि चलो सारे बर्तन उठा के किचन में पहुँचा दो। तो बच्चे सारे बर्तन उठा के किचन में पहुँचा देते हैं और उसके बाद मैं वहाँ से टैकल कर लेती हूँ। और हर मील के बाद फ़ौरन से आप जो हैं खाने के बर्तन को धो दें, तो इस तरीके से भी किचन आपका साफ़ रहता है। और उसके अलावा बाकी रूटीन में जो जो एक एक रूम करके टैकल करती हूँ और एक एक रूम करके उसको साफ़ करती हूँ और इस तरीके से मैं रखती हूँ अपने घर को साफ़ सुथरा। जी हाँ, और ये मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, मेरे बहुत ही मज़ेदार सा प्लेटर मैंने तैयार किया था। मैं इसी तरीके से करती हूँ, देखें आप। अब एक ही प्लेटर के अंदर, एक डिश के अंदर मैंने सारी चीज़ें रख दी हैं, बजाय इसके कि मैं हर चीज़ की अलग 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 प्लेट्स बनाऊँ। जितनी भी प्लेट्स होंगी उतनी ज़्यादा मुझे वॉश करनी पड़ेंगी ना। ये एक प्लेटर लिया मैंने, उसके अंदर सारी चीज़ें सेट करके रख दी और फिर मुझे सिर्फ एक ही डिश वॉश करनी पड़ेगी। देखा आपने क्या आइडियाज़ है मेरे पास आपके लिए। <laughs> उसके बाद ये सफाइयाँ सफाइयाँ करते करते हो गई हमारी शाम, और शाम हो गई और शाम के बाद जो है मैंने ये बनाए थे इफ्तार में ये डिशेस, मैं आपको ये दिखा रही हूँ। मेरी कोशिश होती है कि जितना भी हो उनको कम से कम बर्तनों में हम रखें और सर्व करें। जितने कम बर्तन यूज़ होंगे उतने ही अच्छा रहता है। पानी के ग्लासेस बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं तो उसमें मैं कोशिश ये करती हूँ कि वाटर बॉटल जो है वो फैमिली के लिए असाइन कर दी जाएँ कि ये तुम्हारी बॉटल है, तुम्हारी बॉटल है, तुमने इसमें से पानी पीना है, जब ये ख़त्म हो जाएगा तो तुमने उसको भर के वापस रखना है। तो इस तरीके से करते हैं हम, तो सब अपनी अपनी बॉटल्स भर के रखते हैं और उसके बाद वो सारी की सारी बॉटल्स जो हैं वो अपनी अपनी भरते हैं, अपनी अपनी पीते हैं और अपना अपना संभाल लेते हैं। इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि अच्छा आप ये देखें कि ये क्या हो रहा है, ये हो रहा है मेरे घर में <laughs> कप केक्स बन रहे हैं और ये हो रहा है इफ्तार के बाद ये सब हो रहा है। मैं सहरी के लिए बना रही थी चिकन का सालन सिंपल सा, और बच्चों ने फरमाइश की कि हमें खाने कप केक्स। मैंने कहा ठीक है आज बनाते हैं कप केक। उसके बाद बच्चे और हम मिलके बना रहे थे कप केक और हस्बैंड लगे हुए हैं काम करने में। कुछ वायर वगैरह निकल गए थे, लूज़ हो गए थे, तो वो यहाँ बैठ के टाइट कर रहे थे। अब इसी तरह से गुजारते हैं टाइम। सब किसी न किसी काम में मसरूफ़ रहते हैं, सब एक दूसरे की हेल्प कर रहे होते हैं, इसी तरह गुजर जाता है टाइम। ये देखें क्या हालत हो रही है, लेकिन ये सब क्लीन करके ही बच्चे सोएंगे, सब कुछ साफ़ करके ही सोएंगे। और ये जो है छोटू साहब मेरे जो हैं वो मेरे बेटे साहब जो हैं अपने बाबा की हेल्प करा रहे हैं और ये मेरी बेटी जो है ना ये मेरी हेल्प करा रही है कप केक बनाने में।
क्योंकि आजकल बच्चे घर में हैं तो बच्चों को ना बहुत जल्दी जल्दी हर थोड़ी देर बाद भूख लग रही होती है, कुछ ना कुछ चाहिए होता है और हम रोज़ा रख के इतनी हिम्मत नहीं होती है। तो मैंने सोचा कि कप केक्स बना के रख देती हूँ इन लोगों के लिए। <laughs> क्योंकि मैं सच्ची बताऊँ, पहले तो बाहर जाना आना हो रहा था ना, अब मेरा बाहर इतना जाना आना नहीं हो रहा, क्योंकि मैं मतलब गर्मी और रोज़े की वजह से ना मैं अवॉइड कर रही हूँ कि मैं ज़्यादा बाहर ना जाऊँ ग्रॉसरी के लिए और चीज़ों के लिए। तो जो भी घर में उसको यूटिलाइज़ कर लेते हैं। तो मैंने कप केक्स बना के दिए बच्चों को, बहुत ही मज़ेदार से कप केक बन गए थे, बच्चों ने बहुत इन्जॉय किया और मज़े से खाए। और इन लोगों को थोड़ा सा एक्टिविटी भी मिल गई कि इनको साथ में मैंने खड़ा करके ना इनसे काम करवाया। अब देखें आप भी इस तरीके से अपने बच्चों को खड़ा करके काम करवाएंगे ना तो पता है कि आपका काम आधा हो जाएगा। मैं उस साइड पे बर्तन धो रही थी और मैंने इसको ये दे दिया था कि तुम इसको ना अंडे बीट करो। अब वो जितनी देर अंडे बीट करती रही ना उतनी देर घर में कोई लड़ाई नहीं हुई, कोई शोर नहीं हुआ, वो सुकून से अंडे बीट करती रही और मैं सुकून से बर्तन धोती रही। तो देखें एक ये भी काम होता है, आप बच्चों को साथ खड़ा करवा के ना, जिस बच्चे को इंटरेस्ट आ रहा है कुकिंग में उसको साथ खड़ा करें और उसके साथ काम ले ऐसे। अच्छा, ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये कप केक्स के ना, ये जो पेपर कप्स हैं ये मैंने ला के रखे हुए थे, स्टॉक किए हुए थे और ये मैं बहुत अरसे पहले लाई थी। और देखें कि इसमें पता नहीं मेरे ख्याल वन थाउजेंड पीसेस थे ये, और ये बड़े मज़े से चले चले आ रहे हैं मेरे पास, चले चले आ रहे हैं, ख़त्म नहीं हो रहे। और अच्छा रहता है बच्चों के बच्चों के लिए एक्टिविटी होती है। वो देखें खड़े होके ना एक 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 उसमें से खोलती जा रही है और खूब उसके अंदर जो है ना लगाती जा रही है। और ये बिलीव मी आधा घंटा ना मैंने इसको मसरूफ़ रखा था यहाँ, और उसके बाद इस एक्साइटमेंट में दोनों उछल रहे थे कि ना कप केक बन के रेडी होंगे तो हम पार्टी करेंगे। <laughs> तो बच्चों को मैंने इस तरीके से काफ़ी बिज़ी रख लिया था। तो इस तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स कर सकते हैं आप, जिससे आपका घर भी साफ़ रहता है और आपके काम भी सारे निमट जाते हैं। अच्छा जी, और फिर सबसे बड़ा जो हमारा मसला है जो आजकल हम मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हुआ हुआ है वो है हमारे कपड़े धोना। कपड़े धोना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हुआ हुआ है, लेकिन बिलीव मी आपने करना ये है कि आपने कपड़ों को ज़्यादा जमा होने ही नहीं देना है। जब कपड़े थोड़े हों तो उनको फ़ौरन वॉश कर लिया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास है ऑटोमेटिक मशीन, तो उससे तो मैं जल्दी से आराम से धो लेती हूँ, मुझे इतनी मुश्किल नहीं होती। और मैं रात में जैसे इफ़्तार के बाद मेरा ये रूटीन होता है कि मैं जाके जो है जल्दी से एक मशीन में कपड़े डालती हूँ और आधे एक घंटे बाद जाके निकाल के फैला देती हूँ। तो जब इफ़्तार के बाद आप एनर्जेटिक होते हो उस टाइम पे बैठ के ना टाइम ज़ाया करने का बिल्कुल नहीं होता। आपने इफ़्तार के बाद अपने लग के ना सारे काम एक दो घंटे में आप कर लें और उसके बाद इशा का टाइम हो जाए तो फिर आप इशा की नमाज़ पढ़ लें। तो उस वक्त का जो टाइम होता है ना वही सारा असल टाइम होता है जिसको हम वेस्ट कर देते हैं बैठ के टीवी देख के और टाइम कंज्यूम नहीं करते हम अपना वो वाला। उस वक्त का टाइम सबसे कीमती होता है, उसको वेस्ट नहीं करना है। हालांकि मुझे पता है कि बहुत मुश्किल है रोज़ा रखने के बाद, इफ्तार के बाद बिल्कुल हिम्मत नहीं होती हिलने की, लेकिन अगर आप एक बार खड़े हो जाओ ना तो बिलीव मी काम सिर्फ आधे घंटे के, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि आप बार बार पानी तो पी सकते हो ना कम अज़ कम, <laughs> और रोज़े में तो हिला ही नहीं जाता है। तो बेहतर ये है कि हम इस तरीके से अपने कामों को मैनेज कर लें जिस तरह मैं करती हूँ। हो सकता है मेरी टिप्स आपको अच्छी लगें, अच्छी लगती हैं, पसंद आती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।
और देखिए अभी मेरा बेटा भी आ गया है और ये कप केक्स का बैटर तैयार हो गया था हमारा और इसको हम इसमें डाल रहे हैं और साथ में हमने चॉकलेट के पीसेस भी बीच में डाल दिए थे, जिसकी वजह से अंदर से खूब मज़े मज़े की चॉकलेट मेल्ट हुई हुई बाहर आ रही थी। तो जनाब ये हो गए कप केक्स रेडी। और इस पे लगा दी हमने मज़ेदार सी चॉकलेट और चॉकलेट के ऊपर रख दी हमने बंटीज़, जिसको मेरे बच्चे कहते हैं एम एन एम्स। यस, ये मैं बंटीज़ ले आती हूँ चॉकलेट वाली और मेरे बच्चे ना बड़े सिली बच्चे, सिली बच्चे कसम से मासूम मेरे मन नन्हे मुन्ने बच्चे उनको कहती हूँ कि एम एन एम्स हैं तो बोला कि एम एन एम समझ के ना उसको खूब मज़े से खा लेते हैं और इन्जॉय कर लेते हैं। ये देखिए रिमेनिंग मैंने जार में रख दी है बिल्कुल सामने ही काउंटर पे।
आई होप कि आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आती तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इंतज़ार कीजिए मेरे नेक्स्ट व्लॉग का। और जब तक के लिए आप लोगों के पास अपॉर्चुनिटी है कि आप लोग यहाँ से जाके मुझे सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ से जाके मेरी बाकी की वीडियोस देखिए। अगर आपको पसंद आती हैं तो लाइक करें और शेयर करें। चलें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।